नमस्कार, कक्षा दस एक्सरसाइज चार पॉइंट तीन क्वेश्चन नंबर दो का चौथा भाग हम कर रहे हैं। हमें एक द्विघाती समीकरण दी गई है, दो x square plus x plus चार बराबर ज़ीरो। हमें इसका द्विघाती सूत्र का उपयोग करके इसका मूल ज्ञात करना है। तो बच्चों ये है द्विघाती सूत्र, मूल बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले इस इक्वेशन को two x square plus x plus four को a x square plus b x plus c के साथ मिलाते हैं। एक्स स्क्वायर के साथ है ए, एक्स स्क्वायर के साथ है दो, इसका मतलब ए आ गया दो। एक्स के साथ कुछ भी नहीं है यानी है वन, और यहाँ एक्स के साथ है बी, इसका मतलब बी किसके बराबर है वन के। इसी प्रकार से यहाँ बिना एक्स वाली रकम है चार और यहाँ बिना एक्स वाला है सी, इसका मतलब सी हो गया प्लस चार के। तीनों ही रकमें प्लस की हैं तो ए बी सी तीनों ही प्लस के आ गए हैं। ठीक है बच्चों, आइए अब हम आगे देखते हैं। हमारे पास मूल यानी x बराबर माइनस बी, बी कितना आया है one, plus minus under root b square, b है वन यानी वन का square minus four into a, a कितना है बच्चों दो, इंटू सी, सी कितना है चार, नीचे टू इंटू ए, ए कितना है बच्चों दो। ये हमारे पास आ गया, हमें इसको हल करना है। x बराबर minus one plus minus under root one का स्क्वायर होता है वन माइनस चार चौके सोलह, सोलह दूनी बत्तीस बटा दो दूनी चार। अब हम इसे हल करते हैं, देखिए बराबर minus one plus minus under root बत्तीस में से एक निकाला इकतीस, साथ में साइन माइनस का बटा नीचे आ गया चार। अब बच्चों जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं रूट के अंदर हमारे पास संख्या आई है माइनस इकतीस। तो जब भी हमारे पास ऐसा कुछ आ जाए, हमने पढ़ा था डी जब है, डिस्क्रिमिनेंट जो है, जब वो ज़ीरो से छोटा होता है तो इसके जो मूल है वो एग्जिस्ट नहीं करते, मूलों का कोई अस्तित्व नहीं होता। तो अतः दी गई द्विघात समीकरण के मूलों का अस्तित्व नहीं है। क्या मतलब हुआ इसका? किसी चीज़ का अस्तित्व नहीं है, इसका मतलब वो एग्जिस्ट नहीं करती, वो है ही नहीं। क्यों नहीं है बच्चों? क्योंकि रूट के अंदर माइनस वाली संख्याएं आ गई। रूट के अंदर जब माइनस वाली संख्या आ गई, इसका मतलब यह वास्तविक संख्या नहीं है। ठीक है, यह हल नहीं हो सकती। जब यह हल ही नहीं हो सकती तो हम मूल कैसे निकालेंगे? इसीलिए अतः दी गई द्विघात समीकरण के मूलों का अस्तित्व नहीं है। यहीं पर हम इस प्रश्न को विराम कर देंगे, यही इसका उत्तर है। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ आपको ये समझ आया होगा। बस मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। हमने द्विघात सूत्र के प्रयोग से, उपयोग से हमने ये क्वेश्चन किया, लेकिन हमने देखा रूट के अंदर हमारे पास एक माइनस वाली संख्या आ गई है। इसका मतलब डी डिस्क्रिमिनेंट यानी विविक्तकर जो है वो ज़ीरो से छोटा है। और जब भी ऐसा हो जाए तो हमने पढ़ा था कि जब डी ज़ीरो से छोटा होता है तो मूलों का अस्तित्व नहीं होता, तो अतः दी गई द्विघात समीकरण के मूलों का अस्तित्व नहीं है। यहीं पर यह क्वेश्चन खत्म हो गया। धन्यवाद।